Hello student, good morning, myself is Ravi Ranjan. Student, हम लोग agriculture, agriculture production and management देख रहे हैं, जिसमें हम लोग ने ऑलरेडी दो लेक्चर देख रखा है, जिसमें हम लोगों ने राइस और, अ, क्रॉप्स में राइस और वीट के बारे में डिटेल से हम लोगों को पढ़ रखा है। आज हम लोग पढ़ेंगे मेज। स्टूडेंट, मेज का जो है साइंटिफिक नेम होता है जी मे एल। ये मेज होता है one of the most versatile emerging crops having wider adaptability under the varied agro climate condition में ये सबसे ज़्यादा क्या होता है, एडाप्टेबल होता है। ये इसका जो है many types of, many types of grown for diverse purpose के लिए, like yellow, yellow wheat grain, sweet corn, baby corns, popcorns, quality protein maize यानी Q P M, Q P M, wax corns, high, high amylase, high amylase corns, high oils corns, fodders maize. ये जो है इतने इसके वैरायटी को हम लोग क्या करते हैं, इतने वैरायटी को हम लोग जो है मेज का प्रोडक्शन करते हैं। स्टूडेंट, ग्लोबली जो है मेज को, maize is known as the queen of the cereals के नाम से इसको जाना जाता है, क्योंकि हाईएस्ट जेनेटिक यील्ड पोटेंशियल होता है जितने भी सीरियल्स सीरियल्स होते हैं उसके अंदर में। स्टूडेंट, ये जो है मेज जो है third most important food crops होता है आफ्टर राइस और वीट के बाद। 2011-12 के डाटा के अकॉर्डिंग, 2011-12 के डाटा के अकॉर्डिंग जो है, अ, कल्टीवेशन हुआ था eight, eight point seven eight million hectare, और ये जो है मेनली जो है मेज खरीफ सीजन्स का क्रॉप्स है। इंडिया में हम लोग जो कवर करता है 80% एरिया, जिसमें इस 80% में सबसे ज़्यादा जो है आंध्र प्रदेश में 20.9%, कर्नाटक में 16.5%, राजस्थान में ninety nine, nine point nine percent, Maharashtra में 9.1%, बिहार में 8.9%, उत्तर प्रदेश में 6.1% और मध्य प्रदेश में 5.67 एंड हिमाचल प्रदेश में 4.7% एरिया जो है, एरिया में जो है मेज का प्रोडक्शन होता है। इसमें स्टूडेंट बिहार जो है, बिहार स्पेशली है क्योंकि ये जो है खरीफ के साथ साथ इसको खरीफ और राबी, राबी क्रॉप्स भी इसको माना जाता है, यानी ये ऑल सीजन्स वाले, अ, मेज जो है बिहार में ऑल सीजन में इसको कल्टीवेटेड किया जाता है। अगला पॉइंट है स्टूडेंट कि इसको, इसका हम लोग climate, climatic and soil requirement देख लेते हैं। ग्लोबली जो है मेज जो है five, fifty degree to forty degree, forty, fifty degree north से फोर्टी डिग्री साउथ के बीच में होता है, जो कि सी लेवल से 4000 मीटर एल्टीट्यूड पर इसका, अ, agriculture हम लोग कर, प्रोडक्शन करते हैं। इसके लिए जो है गुड अमाउंट में मॉइस्चर होना चाहिए, जो क्लाइमेट कंडीशन होना चाहिए गुड अमाउंट में मॉइस्चर होना चाहिए। रेनफॉल जो है 500 से 100 एम एम के बीच में होना चाहिए। जो adapt, adapted to wide range of the soil जो है इसका पीएच वैल्यू 5.5 फाइव, फाइव टू एट होना चाहिए पीएच वैल्यू। जबकि ये वैरायटी ऑफ द सॉइल में इसका हम लोग कल्टीवेशन करते हैं। रेंजिंग क्या है, loamy sandy to clay loam soils में हम लोग agriculture इसका कल्टीवेशन इसका करते हैं, किसका, मेज का। It is desirable to have provision the proper drainage in manage, यानी इसके लिए क्या होना चाहिए, ड्रेनेज प्रॉपर वे में होना चाहिए, ताकि चूंकि ये स्टूडेंट ये जो है ड्रेन इसके लिए वाटर का रिक्वायरमेंट जरूरी होता है। अगला है maize based, maize based cropping system in India. Maize wheat जो है इज द थर्ड, मेज और व्हीट जो है student third most important cropping system है, यानी राइस व्हीट, राइस राइस और इसके बाद हम लोग क्या करते हैं राइस सॉरी व्हीट मेज हम लोग क्या करते हैं, मेज जो है रोटेट करके agriculture करते हैं, जिसका कंट्रीब्यूशन जो है नेशनल फूड बास्केट में थ्री परसेंट है, जबकि अदर मेजर सिस्टम में मेज हम लोग देखेंगे, मेज जो है मेज के साथ हम मस्टर्ड्स करते हैं, मेज के साथ चिकपी या मेज मेज या कॉटन मेज भी हम लोग रोटेटिंग करके agriculture करते हैं। टाइम ऑफ द सोइंग में हम लोग देखेंगे स्टूडेंट कि maize can be grown in all seasons में, खरीफ में भी होता है, पोस्ट, पोस्ट मानसून या राबी विंटर और स्प्रिंग में भी हम लोग मेज का क्रॉप्शन, प्रोडक्शन करते हैं, कल्टी agriculture करते हैं। खरीफ में स्टूडेंट जो लास्ट वीक जो इसका optimum time of the sowing होना चाहिए वो last week of June to the first, first fortnight July तक होना चाहिए। राबी के लिए टाइम जो है, टाइमिंग जो है वो last week the October for inter cropping so up to the fifty November for sale crops, और स्प्रिंग के लिए फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में हम लोग क्या करते हैं इसका, इसका agriculture स्टार्ट करते हैं। सीड रेट में हम लोग देखेंगे तो सीड रेट में जो है तो seed rate depend upon the purpose of seed size, plant type और सीजन या सोइंग मेथड पर ये क्या करता है, इसका सीड रेट डिपेंड करता है। नॉर्मल मेज के लिए स्टूडेंट हम लोग ट्वेंटी केजी पर हेक्टेयर यूज करते हैं और इसका जो ज्योमेट्री होना चाहिए यानी स्पेसिंग होना चाहिए सिक्सटी इंटू सिक्सटी होना चाहिए, सिक्सटी इंटू ट्वेंटी होना चाहिए। जबकि क्यूपीएम यानी क्वालिटी प्रोटीन मेज के लिए इसमें भी एक हेक्टेयर पर ट्वेंटी के जी हम लोग यूज करते हैं सीड का और स्पेसिंग इसका भी सिमिलर है सिक्सटी इंटू ट्वेंटी। जबकि स्वीट कॉर्न के लिए हम लोग स्टूडेंट इसके लिए हम वन हेक्टेयर पर एट के जी हम लोग क्या करते हैं सीड यूज करते हैं और इसका स्पेसिंग जो होता है वो सेवेंटी फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव होता है। जबकि पॉपकॉर्न के लिए ट्वेल्व, ट्वेल्व के जी पर हेक्टेयर होता है और इसका स्पेसिंग जो है इसका सिमिलर होता है नॉर्मल ग्रेन मेज या क्यूपीएम से, यानी सिक्सटी इंटू सिक्सटी। और ग्रीन कॉब यानी नॉर्मल मेज के लिए भी ट्वेंटी के जी पर हेक्टेयर, ट्वेंटी के जी पर हेक्टेयर यूज करते हैं, स्पेसिंग भी सिक्सटी टू ट्वेंटी होता है। जबकि फोडर मेज के लिए हम लोग फिफ्टी के जी पर हेक्टेयर यूज करते हैं और इसका स्पेसिंग जो होता है स्टूडेंट थर्टी इंटू टेन होता है।
टेलिंग या क्रॉप एस्टेब्लिशमेंट में हम लोग देख लेते हैं। तो टेलिंग या क्रॉप क्रॉप एस्टेब्लिशमेंट में जो है generally the raised bed planting is consider the best planting method of for the maize during monsoon and winter season, both under the excess of the moisture as well as, uh, as moisture as well as limited water availability rain conditions में हम लोग क्या करते हैं, इसका agriculture करते हैं। Can be successfully grown without any primary tillage under no till condition, यानी क्या कर सकते हैं कि हम इसका प्रॉपर वे में जुताई न करके भी हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको agriculture कर सकते हैं और इसमें less cost of the cultivation होता है, जबकि हायर फार्म पर प्रॉफिटेबिलिटी होता है एंड बेटर रिसोर्स यूज हम लोग कर सकते हैं इफिशियंट मैनर में। न्यूट्रिएंट में हम लोग देखेंगे तो न्यूट्रिएंट में हम लोग जो देखें ten, ten to fifteen ton F Y M, ठीक है, पर हेक्टेयर यूज करते हैं, या फिर एन पी के, एन पी के में हम लोग जो है 120 से 150 के जी न्यूट्रॉन नाइट्रोजन यूज करेंगे। 60 टू 80 के जी में हम लोग पोटेशियम, पोटेशियम, पेंटॉक्साइड का यूज करेंगे, या 60 टू 70 के टू ओ या 25 के जी जिंक सल्फेट, जहाँ पर जिस सॉइल में जिंक का कमी होता है वहाँ पर हम उसको 25 के जी पर हेक्टेयर जिंक सल्फाइड यूज करते हैं। इन जनरली हायर यील्डिंग के लिए हम लोग क्या करते हैं, एस वाई भी या हाइब्रिड मेज का हम लोग यूज करते हैं। Full dose of phosphorus, potassium and half of the nitrogen should be applied at the time of the sowing time में हम लोग क्या कर सकते हैं, यूज करेंगे, अप्लाई करेंगे। और रिमेनिंग जो होगा वो हाफ नाइट्रोजन डोज जो है should be top dresses या to equal split dose around the knee high stage, यानी जिस समय हम लोग यहाँ ड्रेसिंग करेंगे उस समय हम लोग इसका यूज करेंगे, ठीक है। अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट है स्टूडेंट इसके अंदर अगला है वाटर मैनेजमेंट। वाटर मैनेजमेंट हम लोग क्या देखेंगे कि irrigation water management depend upon the season as about 80% the maize is the cultivated during monsoon, यानी 80% जो हम लोग मेज का क्रॉप्शन प्रोडक्शन जो करते हैं वो मानसून सीजन में ही करते हैं, क्योंकि हमारे इसके लिए क्या चाहिए था, रिक्वायरमेंट ज़्यादा चाहिए मॉइस्चर्स का, ठीक है। ये जो है irrigation should be applied in furrows up to two, two by third height of the ridge bed या young seed knee, knee high stage या फ्लोरिंग एंड ग्रीन फिलिंग के टाइम में। Water stress and hence irrigation, ठीक है। इसके बाद वीड मैनेजमेंट में, वीड मैनेजमेंट में स्टूडेंट हम लोग जानते हैं कि ये जो है खरीफ सीजन का होता है। यील्डिंग काउज खरीफ सीजन होता है, up to thirty, thirty five percent yielding loss हो सकता है किसमें, मेजर, मेज क्रॉप्स में, क्योंकि इस टाइम जो है ते वीट जो है ते बहुत ज़्यादा अमाउंट्स में, बहुत ज़्यादा एरिया में कवर कर लेते हैं। और ये क्या कर सकते हैं, ये अगर हम इसका प्रॉपर वे में वीड मैनेजमेंट नहीं करेंगे तो ये क्या होगा, इसका 35% जो मेज का यील्डिंग हो सकता था वो इसको लॉस कर सकता है। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, 1 से 1.5 केजी पर हेक्टेयर जो है 60 लीटर वाटर ऑफ पेंडामेथिलिन यूज करेंगे, या 1 से 1.5 केजी पर फिफ्टी, हाँ, फिफ्टी हंड्रेड से seventy five, litre, seventy five litre जो है हम लोग effective weed controls, effect, controls को हम लोग यूज कर सकते हैं, यानी पेंडामेथिलिन को यूज कर सकते हैं। इसके बाद अगला पॉइंट है डिजीज मैनेजमेंट। डिजीज मैनेजमेंट हम लोग देखेंगे कि जो मेजर डिजीज है इसमें ट्रूकियम, ट्रूसियम है, लीफ ब्लाइट होता है, जिसके अंदर क्या होता है, इसके जो लीव्स होते हैं उसमें वाइट वाइट टाइप का क्या होता है, ग्रेस ग्रीन जो है इसमें कलर्स आना स्टार्ट हो जाता है। और ये जो है हाई ह्यूमिडिटी हो द दिस, ये जो टर्सियम्स लीफ ब्लाइट जो होता है वो ये डिजीज जो है prevented in the colour condition और या high humidity, long elliptical greyish green या ten lesson two point five to one point five centimetres क्या होने एपियर्स होने लगता है पत्तियों के ऊपर में, लिप्स के ऊपर में। और इसके लिए हमको बचने के लिए क्या करना होगा कि मानकोजेब या 2.5 ग्राम पर लीटर जो है 8 टू 10 डे के इंटरवल में हम लोग क्या कर सकते हैं, इस पर स्प्रेड कर दे, स्प्रे कर देंगे, जिससे क्या होगा, इससे डिक्रीज कर जाएगा इस तरह का इंसिडेंस। अगला है, अगला डिजीज जो है माइडियस लीफ ब्लेड्स। इसके अंदर क्या होता है, ये भी एक मेजर डिजीज होता है in the area having the warm humid temperature to tropic, tropical climate वाले रीजन्स में ये ज़्यादातर डिजीज देखने को मिलता है। इसमें vein stains with buff to brown और dark reddish brown border appear होने लगता है लीव्स के ऊपर। और इससे भी बचने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि मैनकोजेब या जीनेब जो है 2.5 ग्राम पर लीटर जो है वाटर के साथ मिक्स करके हम इस पर स्प्रेड कर सकते हैं। अगला है, अगला पॉइंट है स्टूडेंट कि पेस्ट मैनेजमेंट। पेस्ट मैनेजमेंट हम लोग क्या करें, स्टीम बोरर यूज करें। इसके अंदर क्या होता है, ये जो होता है मेनली क्या होता है, पत्तियों के ये जो है प्लांट्स के अंदर क्या करते हैं, ये इस ये जो है डिजीज, ये जो कीटाणु जो होते हैं, कीट्स होते हैं, उसके अंदर घुस जाते हैं और टेन टू फिफ्टीन डे के बाद ये, ये एग्स का क्या होने लगता है, एग्स का इस पर फॉर्मेशन होने लगता है। Larvas are chilo enter into the whorl and damage the leaf को क्या कर देगा, खत्म कर देता है। ठीक है, ये जो है ये मेजर स्टीम, ये जो है कि, ए, क्या बोलते हैं, ये कीट जो है इसके अंदर में एंट्री मार रहा है टर्माइट। अगला है स्टूडेंट टर, अगला है, टर्माइट्स। टर्माइट जो है ये भी important pest in any many, in many area specially zero tillage maize में for control of the termites जो है हम लोग फिप्रोनिल ग्रानुलेज जो है 50 केजी पर हेक्टेयर हम इसमें क्या करेंगे, यूज करेंगे, ठीक है। इसमें हम लोग followed by the light irrigation के साथ हम लोग इसको यूज करेंगे, या फिर जो है फ्रिनोलिस को जो है टू से टू या three granules plants should be done, ऐसे करते हैं तो ये क्या होगा हमारा, ये इस डिजीज से हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, बचा सकते हैं। हार्वेस्टिंग टाइम जो देखेंगे वो threshing and yielding, harvesting, threshing and yielding, ये जो है हार्वेस्टिंग जो है एटलीस्ट जो at least than 20 to 25% moisture in the grain husk colour turning, पहले ब्राउन कलर का अपीयर्स होने लगता है, तब हम लोग क्या करेंगे, इसका क्या करेंगे, हार्वेस्टिंग यानी कटिंग करने लगे। इसमें जो है ट्वेल्व परसेंट मॉइस्चर जो होता है leaf from the shape of the storage के लिए हमको रहना चाहिए। और ये जो well manage maize is high high yield variety and high hybrid maize जो होता है फोर से फाइव या five to seven ton grain per hectare में हमको निकल इसमें इसके ग्रेन्स हमें अवेलेबल मिल जाते हैं एक हेक्टेयर्स के अंदर। अगला है स्टूडेंट चिकपिया, ठीक है, अगला है चिकपिया। चिकपिया जो है इसका साइंटिफिक नेम क्या है, Cicer aurantium L, commonly known as the grams. इसको चना जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं। चना दो होता है, एक ब्लैक चना होता है और ये ग्रेन्स वाले चना होता है, ये ब्राउन चना। तो ये जो ब्राउन चना वाला जो है ये ये चिकपिया जिसको हम लोग काबुली चना भी बोलते हैं, ग्राम या Bengals gram in the English is called chana in Hindi. It is predominantly grown the rainfed crops, ये भी है, कैसा क्रॉप है, रेनफेड क्रॉप्स है, but irrigated in area where irrigation facilities are available, वहां भी हम लोग इसको क्या कर सकते, चिकपिया का हम लोग agriculture कर सकते हैं। Chickpea is the good source of the proteins है, इसके अंदर 80 टू 20 परसेंट क्या होता है, प्रोटीन्स होता है। कार्बोहाइड्रेट जो है 52 से 70 परसेंट होता है, जबकि फैट जो है इसके अंदर 4 टू 10 परसेंट होते हैं। अगला पॉइंट है इसके अंदर जो चिकपिया के लिए जो क्लाइमेट होना चाहिए वो ये जो है चिकपिया जो है इसेंशियल क्या होता है, सब ट्रॉपिकल क्रॉप्स होता है, जो कि हम लोग 10 डिग्री नॉर्थ से 30 डिग्री नॉर्थ के बीच में हम लोग क्या करते हैं, इसका agriculture करते हैं। और ये विंटर सीजन्स होता है, क्या है, विंटर सीजन्स होता है, विंटर सीजन्स होता है, जो कि इसके लिए जो मॉइस्चर होना चाहिए या रेनफॉल होना चाहिए वो 600 टू 1000 mm एनुअल रेनफॉल वाला एरिया में हम लोग करते हैं। Heavy rain at the germinated, यानी जिस समय ये जर्मिनेट होता है उस समय, उस टाइम जो होता है हमें हेवी रेन का जरूरत पड़ता है, जबकि फ्लोरिंग आयन टर्म फ्लावरिंग और डर्मिटेंटल क्रॉप के टाइम में भी हमको क्या होना चाहिए, हेवी रेनफॉल की जरूरत पड़ती है। इसके लिए जो सनलाइट होना चाहिए per day 12 to 6 hour available होना चाहिए, ठीक है। ये मेनली नॉर्थ इंडिया में, नॉर्थ इंडिया में इसका कल्टीवेशन किया जाता है और इसके लिए सॉइल जो होता है सैंडी सॉइल से लेकर क्ले लोम सॉइल के में हम लोग क्या करते हैं, इसका agriculture कल्टीवेशन करते हैं। साउथ में south on Deccan plateau, central India, Maharashtra, black cotton soil, black cotton soil और क्ले लूम्स are जो है बेस्ट होता है किसके लिए, चिकपिया कल्टीवेशन करने के लिए। क्रॉपिंग सिस्टम की बात कर ले तो क्रॉपिंग सिस्टम में हम लोग देखेंगे जो, जो ग्राम हो जाता है, ग्राम जो है वो ग्रोन किया जाता है मिक्स विथ किसके साथ, वीट के साथ, बार्ली, बार्ली या मस्टर्ड क्रॉप्स के साथ हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको, इसको मिक्स करके चिकपिया का हम लोग क्या करते हैं, कल्टीवेशन करते हैं, ठीक है। Soon after the harvest of the kharif kharif crops like the paddy, maize, sorghum, pearls millet, etc. Grey, जो ग्राम इज रोटेशन जो होता है वो सॉइल बॉर्न्स डिजीज, अच्छा इसको कंट्रोल किया जाता है, sorry, gram is the rotation with the several crops with the help of the controlling soil borne disease. यानी हम क्या कर सकते हैं कि इसका मैक्सिमम यील्डिंग करने के लिए ये जो है जो डिजीज को हम लोग प्रॉपर मैनेज करेंगे, कॉमन रोटेशन जो इसके साथ, अच्छा ये मैनेज करता है तो इसके हम लोग कॉमन रोटेशन जो है इसको पैडी ग्राम के साथ क्या या पर्ल मिलेट ग्राम के साथ या सोरगम गैम ग्राम के साथ या मेज ग्राम के साथ हम लोग क्या करते हैं, रोटेट करेंगे तो इसमें बहुत सारे जो सॉइल के अंदर जो डिजीज बॉन्ड्स होते हैं वो भी क्या हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। इसलिए हम लोग रोटेट कर करके इसका agriculture करते रहते हैं। इसके बाद इम्प्रूव्ड वैरायटी जो है, वैरायटी में मेनली जो है रेसिस्टेंट या tolerance to the major disease like wilt, ये सब विल्ट भारती, ये मेनली क्या होते हैं इसके बहुत सारे G J seventy four, G J G J three hundred fifteen, I C C C thirty two, Pusa two two forty four, ये सब इसके क्या होते हैं, बहुत सारे इसके क्या होते हैं वैरायटीज होते हैं किसके, चिकपिया का, ठीक है। अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट है इसमें हम लोग देखेंगे लैंड प्रिपरेशन इसके लिए कैसे करेंगे चिकपिया के लिए। तो grams needs cloddy and rough shed bed for the good aeration in the root zone, यानी जहां पर एरिएशन का क्या होता है, जिस एरिया में सॉइल बेड जो हम बनाएंगे उसमें अगर जितना बेहतरीन क्या होगा एरिएशन होगा, यानी एयर का ट्रैपिंग उसके अंदर जितना बेहतरीन होगा उतना हमारा क्या होगा, यील्डिंग होगा किसका, चिकपिया का। Little land preparation is the required, ज़्यादा इसमें क्या होता है लैंड को क्या प्रिपेयर करने की जरूरत नहीं है, तो हल्का यानी लिटिल अब हम कर लेंगे तो वो भी हमारे लिए बेहतरीन हो जाएगा। Residual soil moisture as in Haveli system of Madhya Pradesh जो है इस वाले रीजन्स में भी क्या होते हैं, इसका हम लोग चिपिया का करते हैं। सीड रेट के बात हम करेंगे तो ऑप्टिमम प्लांट साइज स्पेसिंग जो होता है वो कितना होता है, 30 सेंटीमीटर टू 10 सेंटीमीटर होता है। सीड रेट वेराइज, वेरीज करता है 80 टू 100 या 50 टू 17 केजी पर हेक्टेयर इन द काबुली के सेंस में और किसके देसी चना के सेंस में, ठीक है, देसी चना देसी चिकपिया के सेंस में। Under the late late sown अगर हम क्या करेंगे कि अगर टाइम एग्री टाइम टाइमली हम अगर इस काम agriculture नहीं करते हैं, स्टार्ट नहीं करते हैं, तो उस रेट में हमारा सी रेट जो होता है इंक्रीज कर जाएगा कितना, 25 से 40% काबुली का, ठीक है, परसेंट थर्टी सेंटीमीटर इसका क्या हो जाएगा, अच्छा रो रो जो है वो भी इंक्रीज कर जाएगा 40 सेंटीमीटर अपार्ट, ठीक है, जबकि देसी टाइप के लिए 30 सेंटीमीटर रोइंग होने लगता है। जनरली इसमें 2 टू 3 ग्राम फंगसाइड हम लोग यूज करते हैं, वो भी कौन सा, कार्बेंडेजिम थीरम पर कैप्टन, ठीक है। और जो सीड ट्रीटमेंट जो होता है इसके लिए सीड ट्रीटमेंट क्या होता है, seed treatment of the leguminous is also done with the rhizobium के साथ हम लोग क्या कर सकते हैं, इसका सीड का ट्रीटमेंट कर सकते हैं, ठीक है। टाइम सोइंग हम लोग देख लेते हैं, अगला पॉइंट है टाइम सोइंग। टाइम सोइंग में हम लोग देखेंगे कि इसका जो स्टेट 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 वाइज स्टेट क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट होता है। जैसे पंजाब और हरियाणा में जो है रेनफीड यानी second third week of the October में हम लोग करते हैं, ठीक है। और इरिगेटेड जो होता है, इरिगेशन जो होता है फोर्थ वीक ऑफ अक्टूबर और नवंबर में हम लोग करते हैं, ठीक है। राजस्थान वाले रीजन्स में first week first to fifteen October के बीच में हम लोग करते हैं, जबकि इसकी इरिगेशन का रिक्वायरमेंट जो होता है वो 15 से 30 अक्टूबर के बीच में होता है। बिहार और गुजरात में हम लोग देखेंगे तो 15 अक्टूबर से लेकर first week of the November तक हम लोग क्या करते हैं, इसका agriculture करेंगे और सीडिंग करेंगे, और जो इरिगेशन जो होगा वो first fortnight of of the November में हम लोग करेंगे। जबकि मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, जम्मू कश्मीर और तमिलनाडु में जो है first fortnight of October करते हैं, और इसका जो हम लोग क्या करते हैं, इसका इरिगेशन जो होगा वो end of the October to the first week of November में हम लोग कर लेते हैं। न्यूट्रिशन मैनेजमेंट में हम जब लोग देखेंगे तो न्यूट्रिशन मैनेजमेंट जो है चिकपो चिकपिया के लिए रिक्वायर्ड क्या है, तो 15 से 20 केजी क्या है नाइट्रोजन का हमारे रिक्वायरमेंट है, जबकि 30 से 60 जो है फास्फोरस पेंटाऑक्साइड की जरूरत पड़ता है, 20 से 40 केजी जो है पोटेशियम ऑक्साइड की जरूरत पड़ता है, जबकि पोटेशियम डाइऑक्साइड की जरूरत पड़ता है, जबकि बेसल्स जो या बीइंग लेगुमिनस की it it fix atmospheric nitrogen is in association with the किसके साथ, माइजोरोबियम सी सी सेरीज के साथ, ठीक है। अगला पॉइंट है For the time, for the time of the sowing, sowing time के समय हम, हम लोग student phosphorus is the most critical nutrient limited the chickpea production के लिए हमारे लिए क्या होना चाहिए, सोइंग टाइम के टाइम हम फास्फोरस उसके साथ मिक्स करते हैं। Kabuli type required for more phosphorus, यानी काबुली वाला हम जो करेंगे उसमें जो है काबुली चना के लिए जो हम लोग यूज करेंगे तो उस समय फास्फोरस जो होता है, फास्फोरस जो होता है मोर रिक्वायर करता है किसके लिए, देसी चिकपिया से, ठीक है। एप्लीकेशन में application of the 20 to 30 KG per hectare क्या जिप्सम इन एसिडिक सॉइल्स के लिए हम लोग यूज करते हैं। अगर सॉइल एसिडिक होगा तो जिप्सम जो है हम लोग तो जिप्सम जो है 20 से 30 केजी पर हेक्टेयर यूज करेंगे, जबकि सल्फर जो होता है सल्फर का यूज करेंगे हम किसमें, नॉन एसिडिक सॉइल के लिए। क्यों ये करेंगे, क्योंकि हम क्या करेंगे अगर ऐसा करते हैं तो हमारा चिकपिया का क्या होगा, मैक्सिमम यील्डिंग कर पाएंगे। अगर सॉइल में जिंक सल्फाइड का अगर कमी होता है तो उसमें हम क्या करेंगे, 20 केजी पर हेक्टेयर जिंक सल्फाइड भी यूज करेंगे, ठीक है। Dual in inoculation with rhizobium as phosphate solubilizing the bacteria is beneficial होगा किसके लिए, इन चिकपिया कल्टीवेशन के लिए। अगला पॉइंट है वाटर मैनेजमेंट में हम लोग देख लेते हैं। तो वाटर मैनेजमेंट में स्टूडेंट जो है gram is the mostly sown in the rainfed crops होता है, capable of, of the extraction moisture from the क्या deep at the deep greater than 1 meter, it roots confined of the 2 feet soil को ये क्या कर सकता है, सॉइल के अंदर ये जाता है किसके लिए, मॉइस्चर के, मॉइस्चर यानी वाटर के वाटर के तलाश में। The water requirement of the crop varies करता है 250 से 400 mm तक, ठीक है। इरिगेटेड क्रॉप जो है 4 to 6 leaf stage and the branching and the pod formation stage के हिसाब में हम जो है। अगला है निपिंग। निपिंग जो होता है स्टूडेंट ये क्या होता है, निपिंग जो होता है removal of the top axillary जो बड होता है यानी जो हटाना होता है वो क्या कहलाता है, निपिंग कहलाता है। जो apical bud of the crop जी है प्लग्ड यानी प्लग किया लिया जाता है कब, आ, कब 15 डे में आफ्टर सोइंग के, सोइंग के 15 डे बाद हम लोग क्या करें, एपिकल बड को क्या कर लेंगे, आ, तोड़ लेते हैं, ठीक है। वीड मैनेजमेंट में हम लोग देखेंगे, वीड मैनेजमेंट जो है इसका जो है initially 4 to 8 week are most critical होता है किस for weed competition and the first mechanical weeding has be advise to 25 या 13 डे, डे आफ्टर सोइंग में हम लोग क्या कर लेना होगा, इसका वीडिंग मैनेजमेंट कर लेगा। सेकेंड जो होता है वो 45 से 15 डे आफ्टर सोइंग में कर लेंगे। और chemical weed control with the pendimethalin का यूज करेंगे, कितना, 1 केजी पर हेक्टेयर, ठीक है।
45 डे के बाद, ठीक है। अगला है डिजीज मैनेजमेंट। कौन सा है डिजीज मैनेजमेंट? इसमें जो है डिजीज जो है विल्ट होता है, यह डिजीज जनरली जो अपीयर करता है after 3 week of the sowing के बाद। Collar region drawn become the dark और डिसकलर्ड होना स्टार्ट कर जाता है। दूसरा इसके अंदर जो डिजीज होता है वो होता है एस्को, एस्को चाइटा ब्लाइट्स होता है। और इसके बाद इसमें हम लोग पेस्ट मैनेजमेंट में देख लेंगे तो ग्राम पोर्ट बॉर्डर में यानी the young larva, larva feed for the short period और the tender organ of the plants हम लोग ये करते हैं। ये जो मैनेजमेंट, मैनेजमेंट में हम लोग क्या करेंगे, यूज करेंगे। इसमें जो है स्टूडेंट इसके अंदर हम जनरली जो है स्प्रे करते हैं किसका, क्लोरो क्लोरोपाइरीफोस 0.7%, ठीक है। इसके बाद कट, कट वर्म है, ये जो होता है, ये इंसेक्ट जो होता है remain hidden during the day time में ये होता है, जबकि नाइट टाइम में क्या हो जाता है, एक्टिव हो जाता है, ठीक है, एक्टिव हो जाता है। ये कौन सा, कौन सा कट वर्म डिजीज, ठीक है। इसके लिए हम क्या, इसके लिए मैनेजमेंट के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, तो इसमें the culture of the practice involve the ploughing the field after the harvesting crop exhibit harvesting pupa the exhausted और हेलियोकिया क्लीन द कल्टीवेशन, यानी हम लोग कल्टीवेशन के लिए हम लोग क्लीन कल्टीवेशन यूज करेंगे। इसके बाद जो है इसका हम लोग देख लेते हैं हार्वेस्टिंग। हार्वेस्टिंग में हम लोग जो है नॉर्थ, नॉर्थ इंडिया में प्लेन, नॉर्थ इंडियन प्लेन वाले रीजन्स में वन से 150 टू 160 डे में हम इसको हार्वेस्टिंग कर लेते हैं, जबकि सेंट्रल और साउथ इंडिया जोन में 120 से 125 डे में कर लेते हैं। Crop becomes ready for the harvesting करने के लिए क्या हो जाता है, रेडिश हो जाता है, इसके लीव्स होते हैं ये रेडिश ब्राउन कलर का हो जाता है एंड स्टार्टिंग शेड होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। Plant are either plucked out by the hand और कट बाय द सिकल के द्वारा हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको कट कर सकते हैं। Crop is allowed to dry in the sun, ठीक है। इसके बाद हम लोग थ्रेसिंग फ्लोर में 5 टू 6 डे के बाद हम इसको थ्रेसिंग कर देते हैं। Threshing is done either by the beating या plant with the stick tumbling under the foot of bulk bullock. Bullock से क्या कर सकते हैं, उसके फीट से हम लोग uh, क्या करते हैं, राउंड राउंड घुमाकर इसको क्या कर लेंगे, उसे निकाल सकते हैं। देसी चिकपिया यील्डिंग जो होता है 20 टू 25 क्विंटल ग्राम पर हेक्टेयर्स हो जाता है, जबकि काबुली टाइप जो होता है 25 से 30 क्विंटल पर हेक्टेयर हो जाता है। अगला पॉइंट है, अगला है स्टूडेंट पाइगोनपिया, ठीक है, जिसको हम लोग क्या, इसका जो नेम होता है, साइंटिफिक नेम होता है का, काजनाउज कजन्स एल होता है। ये जो है ऑक्यूपाई होता है जनरली कितना, ये 90% ऑफ द ग्लोबल एरिया में और 85% जो होता है वर्ल्ड ऑफ द प्रोडक्शन होता है। पिजोनपिया जो है या रेड ग्राम इसको हम बोलते हैं कॉमनली, इसको हम लोग किस नाम से बोलते हैं, red gram is the commonly, इसको हम लोग अरहर या तूर भी हिंदी में कहते हैं, किसको, पिजोन पिया को, ठीक है। ये second most important pulse crops होता है, ठीक है। चिकपिया आफ्टर जो है ये, इसके बाद जो है chickpea the respect the area and production. Pigeon pea weed आज दाल एज रिच जो है तो इसमें प्रोटीन्स का रिच होता है, इसमें कितना ट्वेंटी वन परसेंट क्या होता है इसमें प्रोटीन होता है। अदर न्यूट्रिएंट्स में हम लोग आयरन्स और आयोडीन्स इसके अंदर होता है। ठीक है, अगला पॉइंट है स्टूडेंट, अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट है इसके अंदर, अगला पॉइंट है कि ये जो होता है, ये sorry, they, they are also rich in the essential amino acid like lysines, tyrosines या साइटोसाइंस एंड the arginine, ये भी इसके अंदर बहुत अमाउंट में होता है। Pigeon pea belong the legumes possess valuable property और restore of nitrogen in the soil, यानी ये क्या करता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन का भी ये वर्क करता है। मेनली ये जो होता है ये खरीफ क्रॉप्स होता है और ये जो कल्टीवेटेड पिजन पिया जो समर सीजन में इसको कल्टीवेटेड किया जाता है, जबकि north north and northern east state में India the large area of the इसका हम लोग क्या करते हैं, लार्ज एरिया में हम लोग इसका कल्टीवेशन करते हैं, लगभग three point three eight million hectares में होता है। मैच्योरिटी जो टाइम जो पिजन पिया का होता है ये वेरी करता है रीजन टू रीजन, ये मेनली जो है नाइन्टी डे में इसका मैच्योरिटी आ जाता है, जबकि एक्स्ट्रा वैरिड होने की वजह से इसका टाइमिंग जो है टू हंड्रेड सिक्सटी डे भी होता है for the late maturing variety के लिए। ठीक है, अगला पॉइंट है क्लाइमेटिक कंडीशन इसके लिए क्या होता है, तो क्लाइमेटिक कंडीशन में हम लोग देखेंगे कि पिजन पिया जो होता है क्रॉप ऑफ द एरिड और सेमी एरिड क्लाइमेट रीजन्स में होता है। मेनली जो है थर्टी डिग्री नॉर्थ से थर्टी फाइव डिग्री साउथ के बीच में इसका agriculture करते हैं, और जो रेनफॉल होता है वो fifty to one thousand M M rainfall इसका होता है। टेम्परेचर की हम बात करेंगे तो ट्वेंटी से फोर्टी डिग्री सेल्सियस होता है, with stand a minimum temperature of the ten degree Celsius and maximum temperature जो होता है ये फोर्टी डिग्री सेल्सियस तक होता है। अगला पॉइंट है सैंडी, अच्छा इसका जो सॉइल होना चाहिए सैंडी लोम से लोम सॉइल होता है, sufficient organic matter contain in the ideal cultivation of the pigeon pigeon pea के लिए। जो पीएच वैल्यू जो होता है फाइव पॉइंट फाइव से एट पॉइंट, एट पॉइंट तक होता है, सक्सेसफुली इसमें हो जाता है, जबकि डबल ग्रोन सॉइल विद और ये जो है सिक्स पॉइंट सिक्स फाइव पे डेवलप फेवरेबल इसके लिए जो होता है वो सिक्स पॉइंट सिक्स से सिक्स पॉइंट फाइव तक फेवरेबल कंडीशन इसका होता है पीएच वैल्यू का। वेराइटीज में हम लोग देखेंगे तो इसके थ्री वेराइटीज आते हैं। शॉर्ट ड्यूरेशन यानी इसका टाइम रिक्वायर्ड मैच्योरिटी जो है क्लासिफाइड तीन थ्री ग्रुप्स में बांटा गया है। जो शॉर्ट शॉर्ट ड्यूरेशन यानी वन ट्वेंटी से वन फिफ्टी डे, वन फिफ्टी से वन एटी डे और वन एटी से थ्री हंड्रेड डे के लिए होता है। Selection of the varieties is done carefully keeping in the mind of the climate, water retention capacity of the soil के जैसे उसमें पूसा एट एट फाइव फाइव है, पूसा एन nine hundred ninety nine one है। तो ये जितने भी हम वैरायटी का क्या करें सिलेक्शन करेंगे, वो सिलेक्शन हमारा डिपेंडेंस होना चाहिए कि वहाँ का क्लाइमेट कैसा है, वाटर अवेलेबिलिटी कैसा है, कैसा है, वहाँ का सॉइल कैसा है, और वो हमें किस कौन सा करना होगा, शॉर्ट ड्यूरेशन या मीडियम ड्यूरेशन या लॉन्ग ड्यूरेशन का हम लोग क्या करना होगा, पिजन पिया का कल्टीवेशन करना होगा। सोइंग टाइम में हम लोग बात करेंगे, सोइंग टाइम का स्टूडेंट हम लोग सोइंग टाइम की बात करेंगे तो red gram is the growing during the June या जुलाई टाइम होता है। आइडियल टाइम जो होता है इसका सोइंग का वो second week of the June to second week of July तक होता है, ठीक है। ये जो है ट्रीट विद, इसको जो हम लोग पिजन पिया को जो है ट्रीट करेंगे किसको, किसके साथ, ट्राइकोडर्मा विरिड के साथ, यानी पर केजी मतलब एट ग्राम पर केजी सीड में हम लोग क्या करेंगे उसका हम लोग ट्रीटमेंट करके तब हम क्या करेंगे इसको सीड को सोइंग करेंगे, ठीक है। अगला पॉइंट सीड रेट जो हम लोग देखेंगे, सीड रेट जो होता है एट से एट से टेन के जी लॉन्ग ड्यूरेशन या टेन से ट्वेल्व के जी मीडियम और ट्वेल्व से फिफ्टीन के जी per hectare short duration variety के लिए यूज करते हैं। इसका मेच्योरिटी टाइम हम लोग देखेंगे, मेच्योरिटी टाइम जो होता है इसका वेरी अर्ली मेच्योरिटी टाइम जो होता है मोनोक्रॉप्स यानी ट्वेंटी के जी पर हेक्टेयर स्पेसिंग, इसमें हम क्या रखेंगे 120 से 30 सेंटीमीटर। अर्ली मैच्योरिंग जो है 20 के जी पर हेक्टेयर स्पेसिंग सिमिलर होगा। और मीडियम ड्यूरेशन जो होता है इसमें भी मोनोक्रॉप या इंटरक्रॉप दोनों आता है, जिसमें 15 के जी पर हेक्टेयर के लिए स्पेसिंग कितना रखेंगे 16 टू 20, जबकि इंटरक्रॉप के लिए 5 के जी पर हेक्टेयर स्पेसिंग जो होता है वो 30 टू 20। लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए स्टूडेंट जो है मोनोक्रॉप जो है 12 से या 15 ग्राम पर हेक्टेयर और इसका स्पेसिंग जो है 16 टू 20 रखेंगे, जबकि इंटरक्रॉप में 5 के जी पर हेक्टेयर स्पेसिंग जो होता है वो 90 टू इंटू ट्वेंटी सेंटीमीटर रखते हैं। कल्चर, कल्चरल ऑपरेशन में देखेंगे between 50 and 16 day of the germination main shoot tips and secondary branch tips are, हम लोग क्या कर रहे हैं प्रून्ड कर देंगे, प्रमोट करेंगे किसके लिए, तो इससे क्या होगा प्रमोट और डेवलप करेगा large number of territory shoots, क्या करेंगे बहुत सारे इसके क्या होंगे उसमें टेरिटरी शूट्स निकल के आएंगे, जिससे हमारा क्या होगा पॉट्स ज़्यादा होंगे और पॉट्स ज़्यादा होने के बाद से हमारा वैरायटी यील्डिंग जो होगा वो थर्टी टू कितना थर्टी से थर्टी फाइव परसेंट अधिक हो जाएगा, ठीक है। इसमें न्यूट्रिशन मैनेजमेंट में देखेंगे तो न्यूट्रि रेड ग्राम जो है डीप रूटेड क्रॉप होता है, ठीक है, जो कि वन से लेकर 1.5 फीट तक होता है, जो कि सैलो टिल और, और वन सैलो टिलिंग में, जबकि एप्लीकेशन जो है एफ वाई एम जो है फाइव से, फाइव से टेन टन हम लोग जो है क्या करेंगे एफ वाई एम मिक्स करेंगे किसके साथ, 5 K G P S P during the last tilling में। Soil is the wet is the highly beneficial होता है, इसमें 20 के जी हम नाइट्रोजन यूज करेंगे, 50 के जी, अ, फास्फोरस पेंटाऑक्साइड या ट्वेंटी, और 20 टू 30 के जी पोटेशियम और डाइऑक्साइड और 20 के जी हम क्या करेंगे, सल्फर को यूज करेंगे। बेसल ड्रेसिंग फर्टिलाइजर और ब्रॉडकास्ट जो है, ब्रॉडकास्ट के द्वारा हम लोग क्या करेंगे, सीडिंग करते हैं। वाटर मैनेजमेंट में हम लोग जो देखेंगे वो 30 से 45, थर्टी टू थर्टी फाइव से 40 सेंटीमीटर वाटर जो है during its entire growth period में हम लोग क्या करेंगे, रेड ग्राम्स के लिए रिक्वायरमेंट्स होता है। रेड ग्राम ग्रोन जो होता है desert rainfall area usually it does not require any irrigation की जरूरत नहीं पड़ती है। वीड मैनेजमेंट में हम लोग देखेंगे स्टूडेंट, तो वीड मैनेजमेंट में हम लोग क्या रिक्वायर्ड होता है कितना, 16 डे ग्रोथ, ठीक है। फर्स्ट वीडिंग जो है डन किया जाता है 20 टू 25 डे आफ्टर सीडिंग। इसके बाद सेकंड जो है 50 टू 16 डे, डे आफ्टर सीडिंग, और थर्ड जो होता है प्री इमर्जिंग, प्री इमर्जिंग जो होता है पेंटामिथलिन हम लोग यूज करेंगे per hectare, one, one K G per hectare, ठीक है। डिजीज मैनेजमेंट जो है ये अफेक्टेड प्लांट जो होता है येलो या मोल्ड, मोलेट सिम्टम इसमें आना अपीयर हो जाएगा। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, स्प्रे करेंगे क्या, 0.1 बेविस्टीन सॉल्यूशन को हम लोग क्या कर देंगे, स्प्रे कर देते हैं। पेस्ट मैनेजमेंट में देखेंगे तो पोर्ट बोरर, पोर्ट बोरर जो है survive on the many hosted plant across the different season, ठीक है। और मोनोक्रोटो, मोनोक्रोटोफोस जो है 0.4% स्प्रे कर देते हैं, ठीक है। हार्वेस्टिंग और थ्रेशरिंग में हम लोग देखेंगे कि when the most of the most, most of the leaves are seeded and 80% pods turns brown colour का होना स्टार्ट हो जाएगा। ये जो होता है बेस्ट टाइम होता है इसके, अ, क्या करने के लिए, हार्वेस्टिंग करने के लिए। अब इसमें जो होता है स्टूडेंट ग्रेन यील्डिंग जो होता है, अ, रेन फीड इंटरक्रॉप में 15 टू 20 क्विंटल जो होता है पर हेक्टेयर्स होता है ग्रेन यील्डिंग का, जबकि, ए, जबकि, ए, स्टूडेंट twenty, uh, 25 to 30 hectare as a irrigated monocrops can be obtained कर, हम लोग ऑब्टेंड कर सकते हैं, ठीक। इसके बाद, अ, अ, ड्राई क्लीन सीड्स जो है sun ensure the moisture of 8%। इसका अगला पॉइंट है ये जो है mix crush leaves and grains store in the gunny bags. Gunny bags can be, can be treated with the 5% of the neem oil, ठीक है। अगला पॉइंट हम लोग देख लेते हैं।
अगला है स्टूडेंट पी, ठीक है। अगला क्या है, पी। पी का हम लोग देखते हैं, पी ये पीजम सैटिवम एल इसका नाम होता है, ठीक है। इसमें, इसमें पी के अंदर जो है twenty two, twenty two point five percent proteins मिलता है, कार्बोहाइड्रेट सिक्सटी वन परसेंट, फैट जो है one point eight percent, calcium irons, ठीक है, विटामिन्स, ठीक है, विटामिन्स ये इसके अंदर हमको मिलता है। ये जो फील्ड पीस होता है वो पॉइंट सिक्स मिलियंस हेक्टेयर जो है इसका क्या किया जाता है, फील्ड में agriculture कल्टीवेशन किया जाता है, और जिसका एनुअल प्रोडक्शन है वो zero point five six million tons होता है। इसमें जो मेजर स्टेट जो होता है, अच्छा इसका स्टूडेंट जो प्रोडक्टिविटी रेट है वो nine hundred six K G per hectares होता है पी का, ठीक है। ये जो मेजर फील्ड ग्रोइंग स्टेट जो है वो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार और महाराष्ट्र होता है। इसका इम्प्रूव्ड वैरायटी जो है, तो इसके भी बहुत सारे वैरायटीज है। वैसे हमको वैरायटी यूज करना है जो क्या हो, रेसिस्टेंस हो, ठीक है, डिजीज, जिसमें हम लोग P five, pant P five, D M R one one, V L T one, T one sixty three, ये सारे इसके क्या होते हैं, बहुत इसके भी वैरायटीज होते हैं जो हम लोग यूज करते हैं इसका कल्टीवेशन करने के लिए। क्लाइमेट एंड सॉइल रिक्वायरमेंट जो होता है, इसके लिए टेम्परेचर जो होना चाहिए वो ग्रेटर देन 27 डिग्री होना चाहिए, और जो सैंड है वो सैंड लोम से सैंड क्ले लोम रिक्वायरमेंट होता है, और इसमें जो पीएच वैल्यू जो होना चाहिए वो 6.5 से 7.5 के बीच में होना चाहिए। क्रॉपिंग सिस्टम क्या होना चाहिए, तो पैडी, इसके बाद पी मेज या pea, sorghum pea, peanut pea, cotton pea, maize early pea, sugar cane और मेज पी ओकरा को हम लोग क्या कर सकते हैं, इसके क्रॉपिंग सिस्टम्स होते हैं किसके, पी के लिए, ठीक है। सीड एंड सोइंग मेथड हम लोग देखेंगे तो सीड और सोइंग मेथड जो होता है वो क्या है, इसमें हम लोग क्या करेंगे, सिक्स सीड रेट जो होता है स्टूडेंट, अच्छा ये जो है सेकेंड फोर्टनाइट ऑफ अक्टूबर में हम लोग क्या कर देंगे, इसका स्टार्ट करते हैं। agriculture सीड रेट जो है वो 60 टू 80 केजी पर हेक्टेयर्स होता है, और इसके जो सीड है उसको ट्रीट करते हैं थीरियम, थीरम पॉइंट टू फाइव ग्राम को उसके साथ हम लोग क्या कर मिक्स करते हैं, और मिक्स करके इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, agriculture स्टार्ट करते हैं, ताकि ये क्या हो, इसके अंदर जो भी क्या हो, जो सॉइल के अंदर जो भी बैक्टीरिया कीटाणु जो है उसको इसको खाना पाए। For the good good nodulation के लिए हमको क्या करेंगे, ट्रीटमेंट करेंगे किसका, राइजोबियम लेगुमिनस कल्चर्स, ठीक है। न्यूट्रिशन मैनेजमेंट में हम लोग देखेंगे तो 20 के जी नाइट्रोजन चाहिए पर हेक्टेयर, 50 टू 60 के जी जो है वो फास्फोरस पेंटाक्साइड यूज करेंगे, और 30 टू 40 के जी जो है पोटेशियम डाइऑक्साइड पर हेक्टेयर्स को यूज करेंगे। वाटर मैनेजमेंट में जो है drought is the major constant for the pea plant के लिए होता है, ठीक है। The crop is the generally sown in after irrigation के बाद ही हम लोग क्या करते हैं, इसमें सो सोन करते हैं किसका, हम लोग किसका पी का, ठीक है। वीड मैनेजमेंट में, वीड मैनेजमेंट में हम लोग क्या करेंगे कि जो है वन, वन के जी पर हेक्टेयर पेंडामेथ्रिन्स को यूज करेंगे। डिजीज जो होता है पॉडी, पॉडरी मिल्ड्यू होता है, ठीक है, इसके मेन डिजीज होता है। पेस्ट मैनेजमेंट में हम लोग क्या करेंगे, स्प्रेड करेंगे किसको, मोनोक्रोटोप्स जो कि 0.4% टू 10 से 15 डे के इंटरवल पर स्प्रेड करते रहते हैं। और जो हार्वेस्टिंग जो होगा वो फुल राइपिंग या threshing after the sufficient dry in the sun, यानी सूख जाने के बाद हम लोग क्या करेंगे, इसका थ्रेसिंग करेंगे। इसका स्टूडेंट जो यील्डिंग होता है वो 10 to 12 ton green pods per hectare, जबकि field pea can yield about 2 to 3 ton per hectares होता है। इसके बाद अगला है लेंटिल। लेंटिल का स्टूडेंट इसका साइंटिफिक नेम्स क्या होता है, लेंस क्लैंडरिज मेडक, ठीक है। इसमें जो है ये इसके अंदर जो है 24 से 26% प्रोटीन्स होता है, 1.3% फैट, 2.3% एस, 3.2 फाइबर, 5.57% क्या होता है इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स होता है। क्लाइमेट इसके लिए जो रिक्वायरमेंट होना चाहिए वो जो है 27 डिग्री इसके लिए टेम्परेचर क्लाइमेट होना चाहिए। ये जो है विंटर्स क्रॉप सीजन है, ये विंटर सीजन क्रॉप्स होता है, ठीक है। अगला पॉइंट है इसके अंदर, अगला है इसका इंप्रूव्ड वैरायटी जो होता है वो बिप्सा है, डब्ल्यू बी एल 58 है। क्रॉपिंग सिस्टम में हम लोग देखेंगे तो लेंटिल, लेंटिल, ठीक है, lentil mustard, Bundelkhand region of the Uttar Pradesh जो है ये prominent promises rice lentil is the most common rotation इसके होते हैं। अदर रोटेशन भी है इसके, ग्राउंडनट या लेंटिल भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद ग्राउंडनट लेंटिल या सरगम्स लेंटिल्स हम लोग agriculture करते हैं। सीड रेड, सीड, सीड और सोइंग मेथड जो हम लोग देखेंगे जो है सोन, नॉर्मल सोन क्रॉप जो होता है thirty to thirty to forty K G per hectares होता है। और इसका जो सीड ट्रीटमेंट है वो थीरियम टू के जी पर के जी सीड हम लोग क्या करेंगे, यूज करेंगे। न्यूट्रिशन मैनेजमेंट में जो है twenty to thirty K G पर न्यू, नाइट्रोजन पर हेक्टेयर या फोर्टी टू सिक्सटी जो है पोटेशियम डाई पेंटाऑक्साइड और टू टू थ्री थर्टी जो ट्वेंटी टू थर्टी जो है के जी पोटेशियम डाइऑक्साइड को हम लोग क्या करते हैं, यूज करते हैं। लेंटिल जो है रिक्वायरमेंट इरिगेशन क्या है, 1 to 2 irrigation during the growing seasons में। इसके बाद हम लोग देख लेते हैं वीड मैनेजमेंट। वीड मैनेजमेंट जो है वो जो है day after, day after sowing यानी 30 to 60 day after sowing जो होता है मोस्ट क्रूशियल होता है for competition of the weeds के लिए। इससे हम लोग क्या करना होगा, वीड कर लेना होगा। इसके बाद थर्टीन टू, वन के जी जो है पेंडामेथिलिन को हम लोग यूज करेंगे। पेस्ट मैनेजमेंट में, पेस्ट मैनेजमेंट जीरो, साइपरमेथ्रिन जो है zero point zero zero four percent जो है सफिशियंट होता है। डिजीज मैनेजमेंट में जो है थीरम प्लस कार्बन डाइजियम जो है 2.5 केजी पर केजी सीड्स हम लोग क्या करेंगे, यूज करेंगे। हार्वेस्टिंग पे बात करेंगे स्टूडेंट तो लेंटिल जो होता है plant dry and pod are mature, इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको हार्वेस्ट करेंगे और इसका जो मॉइस्चर कंटेंट जो होता है चाहिए 12% सेफ स्टोर के लिए होता है, ठीक है। अगला है ब्लैक ग्राम। ब्लैक ग्राम में हम लोग सिमिलर वही चीज़ें देखेंगे। इसको जो है विजना मुंगू बोलते हैं, मुंगू बोलते हैं इसको। पॉपुलर नेम जो उड़द दाल होता है, इसमें 25 टू 28% प्रोटीन्स होता है, 1 से 1.5% ऑयल्स होता है, 3.5 से 4.5 फाइबर्स होता है, 4.5 से 5.5 ऐश होता है और 60 टू 65% कार्बोहाइड्रेट होता है। ये क्या है, एक खारीफ क्रॉप्स होता है। एरिया जो है 29.68 लाख होता है। टोटल प्रोडक्शन जो होता है 12.5% लाख पर टन होता है, ठीक है। इन इंडिया में स्टूडेंट ब्लैक ब्लैक ग्राम जो होता है वो वेरी पॉपुलरली ग्रोन्स होता है आंध्र प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, पंजाब, हरियाणा और कर्नाटक के रीजन्स में। क्लाइमेट इसके लिए जो होना चाहिए वो क्लाइमेट जो है 27 से 27 टू 30, 30 होना चाहिए। हैवीली रेनफॉल्स एरिया, ठीक है। एल्टीट्यूड देखेंगे तो 200 मीटर्स वाले एल्टीट्यूड पर भी हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको agriculture 2000 एल्टीट्यूड वाले, ठीक है। जो well distributed 60 to 75 rainfall is the highly क्या होता है, सूटेबल्स होता है। स्टीफ लोमी और heavy soils does well on the both black cotton soil और बोर, बोरोन एल्यूमिनियम में हम सॉइल में हम लोग इसका agriculture कर सकते हैं। जो क्रॉपिंग सिस्टम जो है, cropping system student different seasons में होता है, जैसे खरीफ और रबी में भी हम लोग क्या कर सकते हैं इसका agriculture, but maximum are occupied under the kharif crops के अंदर ही किया जाता है। इसका जो रोटेशन होना चाहिए पियल्स मिलेट में, मेज, कॉटन, कोस्चर, पीजिया, इसके साथ हम लोग क्या करते हैं, रोटेट कर करके इसका agriculture करते हैं। अगला है वैरायटी की बात करेंगे तो वैरायटी में हम लोग क्या करते देखते हैं, जनरली जो है resistant variety to yellow mosaic virus are Uttara Narendra urad, pant U nineteen, ये क्या है, इसके बहुत सारे, इसके भी बहुत सारे क्या आते हैं, वैरायटी आते हैं। सीड्स में हम लोग सीड एंड सोइंग मेथड देखेंगे तो सीड जो है ट्रीटमेंट किया जाता है किसके साथ, फंगिसाइड लाइक कैप्टन, थीरियम और बोविस्टियन two to thirty K G पर पर सीड में हम लोग यूज करते हैं। या फिर सीड रेट जो होता है इसका 15 टू 20 केजी पर हेक्टेयर्स होता है। ये भी एक खरीफ क्रॉप्स होता है, जबकि 25 केजी जो है समर सीजन्स में हम लोग यूज करते हैं। ये जो सोइंग जो होता है onset of the monsoon that is मतलब जून जुलाई में हम लोग इसका कर देते हैं agriculture. न्यूट्रिएंट, न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट में हम लोग देखेंगे तो नाइट्रोजन जो होता है 20 से 25 केजी हम लोग पर हेक्टेयर यूज करते हैं। 50 टू 60 केजी जो है पोटा फास्फोरस पेंटाऑक्साइड और 30 टू 40 केजी जो है पोटेशियम डाइऑक्साइड का यूज करते हैं। वाटर मैनेजमेंट में, वाटर मैनेजमेंट की बात करेंगे स्टूडेंट तो water management in heavy rainfall area में हम लोग क्या करते हैं, जो है crops need proper drainage as well the crop is the very sensitive to the water logging में, ठीक है। वीड मैनेजमेंट के देखेंगे तो twenty to thirty and forty five, forty to forty five day after seeding हम क्या होता है बेटर वीड कंट्रोल किया जाता है। इसके साथ हम लोग क्या करेंगे पेंडामिथिलिन को जो है वन के जी पर हेक्टेयर या seventy five litres of the water क्या होता है इक्विट इफिशियंट होता है। डिजीज की बात करेंगे तो सर्कोस्पोरा लीफ स्पॉट ये एक डिजीज होता है। इसके बाद पाउडरी मिल्ड्यू होता है और वायरल डिजीज, वायरल इसके अंदर डिजीज भी होते हैं। पोस्ट मैनेजमेंट की बात करेंगे तो पेस्ट मैनेजमेंट की बात करेंगे स्टूडेंट तो पाउडर बोरर्स होता है, इसमें काटर पिलर्स फीड क्या होते हैं tender foliage and young pods के अंदर ये चले जाते हैं और ये क्या करते हैं उसको ख़त्म कर देते हैं उसके, ठीक है। इसके बाद हार्वेस्टिंग का हम बात करेंगे तो हार्वेस्टिंग जो होता है dry of dry for seven to five day यानी डेड क्रॉप के सेवन टू फाइव डे जब क्या हो जाता है पूरी तरह से सूख जाता है। इसके बाद या तो हम लोग बीटिंग करके हम लोग क्या कर सकते हैं इसमें हार्वेस्टिंग कर सकते हैं। आज इसके जो है टेन टू ट्वेल्व परसेंट जो क्या है मॉइस्चर सीड्स के अंदर होना चाहिए और जो है गुड क्रॉप्स होता है ब्लैक क्रॉप्स यील्डिंग जो है वन से one point five ton per hectares पर हेक्टेयर्स में होता है। अगला है ग्राम चना, ठीक है, इसको हम लोग स्टूडेंट अगले लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। Thank you.